स्वागत है आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। हम आज बात करने वाले हैं History of King Lear की। क्या है ये वर्क? असल में ये एक एडेप्टेशन है जिसको लिखा था Nahum Tate ने, और इन्होंने दुनिया के सबसे महान माने जाने वाले ड्रामा KingLear, जो कि विलियम Shakespeare ने लिखा था, उसको अडेप्ट करके उसमें कुछ चेंजेस लाए, और ये इन्होंने किया था लगभग 75, 75 साल बाद। तो कुछ खास बात रही उनके ऐसा करने में, क्यों उन्होंने ऐसा किया? उन्होंने ये नया वर्जन निकाला Shakespeare के इस प्ले का, KingLear। इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन हमने जिस वर्क की बात करी थी वो ओरिजिनल प्ले था, ओरिजिनल ड्रामा जो Shakespeare ने लिखा था, उसको इन्होंने अडेप्ट किया, रिप्लेस किया और उसको स्टेज वर्जन बनाया और उसको चेंज लाए। क्या चेंजेस लाए, जिसमें से सबसे मशहूर रहा कि इन्होंने इसके अंदर हैप्पी एंडिंग कर दी। तो जो ये ट्रेजेडी थी, इन्होंने उसके अंदर हैप्पी एंडिंग करके उसको ट्रेजाई कॉमेडी कर दी। ट्रेजाई कॉमेडी वो वर्क होता है जिसके एंड में सब कुछ ठीक हो जाए। ट्रेजेडी रहेगा जब एंड में कोई मर जाए या कुछ ठीक ना हो, दुख के साथ एंड होगी तो वो ट्रेजेडी कहलाएगी। लेकिन जब एंड में सब कुछ ठीक हो जाता है तो वो ट्रेजाई कॉमेडी बन जाती है। कहानी काफ़ी मशहूर है कि KingLear, जिनकी तीन बेटियां हैं, उनमें से एक जो सबसे अच्छी है वो उन KingLear से सच बोलती है कि पिताजी, मैं जब तक शादी नहीं कर लेती तब तक ही मैं आपसे प्यार करती हूँ, वरना मेरा सारा ध्यान, मेरा सारा प्यार अपने पति की तरफ होगा। लेकिन KingLear ये सच्चाई बर्दाश्त नहीं कर पाता, वो अपनी तारीफ का भूखा होता है। ये एक कमी काफ़ी लोगों में होती है, तो KingLear में भी थी। यही कारण है कि KingLear उसको जायदाद से निकाल देता है।
और एंड में, कहानी के अंत में युद्ध होता है और उसमें सब मारे जाते हैं। उसकी प्यारी बेटी कॉर्डेलिया भी और उस सदमे से खुद KingLear भी मर जाता है, उसका देहांत हो जाता है। लेकिन इस दुखद कहानी के अंत में Nahum Tate नाम के क्रिटिक ने इसमें चेंजेस लेके आए और इसको बदला और अंत में सबको मिला दिया और अंत में सब सही हो गया। और क्या चेंज लेके आए? इस प्ले के अंदर फाइव एक्ट्स हैं और जो Shakespeare ने अलग अलग सीन्स में डिवाइड किया था, उसके अंदर इन्होंने थोड़े से चेंजेस लेके आए Nahum Tate और उसको 800 लाइंस शॉर्टर कर दिया। मतलब 800 लाइनें काट दी गई ओरिजिनल प्ले से। हालाँकि Shakespeare ने जो, की जो मशहूर लाइनें थी वो इस प्ले में मौजूद है। History of King Lear जो कि Nahum Tate है उसके अंदर ओरिजिनलिटी को नहीं गवाया, लेकिन कुछ अननेसेसरी लगभग 800 लाइनों को हटा दिया, थोड़ा मॉडिफाई किया, लेकिन मेन रूप से इसको रखा, थोड़ा सा नया हो गया। और एक कैरेक्टर जो कि फूल नाम का जो कैरेक्टर है, जो कि जिसको हम जोकर कह सकते हैं, वो इन्होंने हटा दिया। तो कुछ चेंजेस लेके आए Nahum Tate और कमाल की बात है ये चीज़ बहुत मशहूर हुई, काफ़ी लोगों ने इसको पसंद किया कि ऐसा करा, जबकि KingLear बहुत मशहूर, दुनिया की सबसे महान ट्रेजेडी मानी जाती है। ये चीज़ भी काफ़ी मशहूर रही। Thank you.